हेलो गाइज मैसेल्फ शुभम अगरवाल फ्रम टिमाशिश तो अब अपन आगए अपनी नेक्स्ट वीडियो पर विटामिन बीशिक्स पाइडी डॉक्सिन ठीक है इसमें भी मोस्ट इंपोर्टेंट ली वही को एंजाइम फंक्शन्स देखें को एंजाइम फॉर्म इसका क बात करूँ तो यह पिरिडिन डेरिवेटिव्स है यह भी B3 के जैसे ठीक है पिरिडिन डेरिवेटिव्स है और इसके तीन फॉर्म होते है ठीक है तीन फॉर्म्स कौन कौन से होते है एक तो होता है खुद जो अपनने लिखा है पाइरी डॉक्सिन ठीक है पाइरी डॉक्स फॉर्म्स हो गए ध्यान पाइरीडॉक्सिन पाइरीडॉक्सल और पाइरीडॉक्सामिन ठीक है यह तीन फॉर्म्स होते है और इसका जो एक्टिव फॉर्म जो होता है एक्टिव को एंजाइम जो फॉर्म में इसका वह होता है पी एल पी पाइरीडॉक्सल फॉस्फेट अपनने कई metabolism में reactions भी देखी थी जो PLP dependent थी तो ये वो अपन refresh करेंगे अभी ठीक है कि PLP dependent कौन-कौन सी थी तो क्या-क्या functions है Pyridoxal Phosphate के देखते हैं ठीक है तो total 6 function अपन को याद करने हैं ठीक है तो 6 के 6 बलाई उसमें सारी reaction याद नहीं हो पर वो 6 points अच्छे से याद कर लेना ठीक है और ये जो PLP है ये act as co enzyme for major majority of reactions जो होती है amino acid metabolism में जो अपनने पढ़ी थी उस पर ये dependent है ठीक है जो अपनने याद है आपको जो अपनने B1 vitamin पढ़ा था जब मैंने बोलाता है कि carbohydrate metabolism में major link आपका B1 कर रहा है और ये B6 जो है ये आपका pyridoxin जो है protein metabolism amino acid metabolism से relate कर रहा है ठीक है तो इसकी RDA पढ़ेंगे जब अपन मैं इसको इसकी बात करेंगे ठीक है तो अभी अपन reactions देखते है ठीक है तो total 6 अपन को पढ़नी है सबसे पहले अपन पढ़ रहे है trans amination reactions नाम सुनते ही ध्यान आगई होगी कौन सी थी ठीक है trans amination reactions कौन कौन सी थी कौन से enzyme इसमें involved होते हैं ALT, AST, SGPT, SGOT अपनने पढ़ेते हैं अच्छे से फटा-फट से बता दो क्या थी एक तो alanine वाली थी alanine जो थी वो alpha keto glutrate की मदच alanine alpha keto glutrate से क्या बन रहा था आपका pyruvate plus glutamate जो था central acceptor था ammonia का ठीक है, ammonia के metabolism मच्चे से देखा था ना अपनने और कौन सा enzyme है, alanine है तो ALT, या फिर pyruvate बन रहा है तो इसको ही क्या बोलते हैं, SGPT और इसमें कौन सा enzyme ची होता है, को enzyme PLP क्योंकि अपन वही पढ़ रहा हुई दूसरी कौन सी थी, एक aspartate वाली थी तो aspartate plus alpha keto glutrate वही same, इसमें क्या बनेगा oxalo acetate बनता है, और same glutamate ठीक है, तो इसमें oxalo acetate बन रहा तो कौन सा enzyme, SGOT aspartate की है तो कौन सी, SGAST और PLP को enzyme ची होता है, ठीक है तो पहली reaction अपनने 6 में से complete कर ली है trans amination reaction दूसरी यह PLP किसमें ची होता है decarboxylation reactions, ठीक है majorly amino acid metabolism में decarboxylation reactions अपनने पढ़ी थी जैसे यह glutamate है glutamate से जब GABA बनता है decarboxylation में क्या हो रहा है सब में 1 CO2 release हो ठीक है तो इसमें PLP की requirement होती है ठीक है, histidine जो है amino acid उससे histamin बनता है एक CO2 निकलता है इसमें भी PLP की requirement है ठीक है, एक अपनने पढ़ी थी 5 hydroxy tryptophan 5 hydroxy tryptophan से क्या बन रहा था serotonin उसमें भी PLP की requirement होती थी ठीक है, और एक अपननने पढ़ी इसमें भी एक CO2 निकल रहा था और PLP की requirement होती है ठीक है तो यह 4 reactions द्यान रख लेना बहुत important है यह 4 मैंने बहुत अच्छे से चाट के आपके लिए important निकाली है ठीक है, तो decarboxylation reaction यह अब अगर यह इसमें ही अगर कुछ और बात तो मैं बताऊं आपको interesting तो यह GABA क्या है अपने physiology में पढ़ा है inhibitory neurotransmitter है अब मान लो अगर vitamin B6 की deficiency हो जाती है अपन deficiency manifestation में देखेंगे इसको अगर deficiency होगी तो GABA नहीं बनेगा तो inhibitory neurotransmitter कम हो जाएगा तो मतलब comparatively excitatory function brain ब्रेन का ज्यादा हो जाएगा इसलिए जो persons जो चिल्रन्स इनमी deficiency से शीजर्स से manifest करते है brain hyperactive हो जाता है शीजर्स हो जाते है उनके अंदर ठीक है क्योंकि inhibitory कम हो गया तो excitatory ज्यादा हो जाएगे neurotransmitters और उससे क्या होगा brain hyperactive हो जाएगा तो यह दूसरी भी अपनने complete कर लिए decarboxylation reactions तीसरी अपन को ध्यान कौन सी रखनी है एक अपनने sulfur containing amino acids पढ़े थे ना sulfur containing amino acids के metabolism में कौन-कौन सी reaction आ रही थी उसी को अपन बोलते trans-sulphuration reaction तो कौन सा था homocysteine याद आ रही है वो reaction homocysteine जो पहले serine से react कर रहा था और PLP enzyme उसमें चीए था PLP coenzyme और क्या बना रहा था सबसे पहले cistathionine कौन सा enzyme था cistathionine beta synthese या फिर simple cistathionine synthese और फिर यह cistathionine जो था वो सीधा break हो रहा था किसम है homo अब यह reaction तो यह की है मैं आपको दो करके बता रहा हूँ आप बलाई direct लिको homocysteine प्लस सीरीन और क्या बन रहा था homo serine मैंने ऐसे बताय था homo serine और systeine अलग हो जाएगा ठीक है ठीक है और इसके अंदर भी PLP coenzyme की requirement होती है ठीक है और यह कौन सा enzyme था सिस्टा थायोनेज तो PLP enzyme किस-किस reaction में हो रहा है वह अपन देख रहे थे तो उसके अंदर यह sulfur PLP dependent था first reaction कौन सी थी succinyl coenzyme A वह किसके साथ combine हो रहा था glycine के साथ delta amino livolunic acid rate limiting step ALA synthetase enzyme की मदद से और it requires PLP as cofactor वहाँ यह भी अपनने डिसकस किया था ठीक है हीम synthesis भी हो गया इसलिए अगर मान लो B6 की deficiency हो जाती है तो हीम नहीं बनेगा हीम नहीं बनेगा तो हीमोगलोबिन में incorporate नहीं होगा तो क्या होगा anemia होगा वह भी अपन deficiency manifestation में देखेंगे पर हर चीज ऐसे लिंक करके पड़ोगे तो याद करने की ज़रूत नहीं पड़ेगी सब सोच सोच की हो जाएगा काम आपका ठीक है ज्यादा रटने वाली सिस्टम नहीं पड़ेगा ठीक है पांच वह पॉइंट अगर अपन बात करें तो जो ही अपनी पिछली वीडियो प्रोड़क्शन आफ नियासिन फ्रॉम ट्रिप्टोफान मैंने बताया था कि आपको इस वीडियो में वावपिस से बीसिक्स पड़ाऊंगा जब डिसकस करूँगा मैं आपसे ठीक है तो नियासिन बन रहा है फ्रॉम ट्रिप्टोफान ठीक है तो कौनसा अब अगर विटामिन B6 की डिफिशनसी हो जाती है किसी परसन में तो यह नहीं बनेगा तो नियासिन भी नहीं बनेगा ठीक है और niacin B6 की deficiency में niacin भी नहीं बन रहा मतलब एक vitamin दूसरे vitamin के लिए बहुत ज़रूरी है B3 की deficiency होगी तो B6 की भी deficiency होगी और B6 की deficiency होगी तो B3 की भी deficiency होगी और इसकी deficiency से फिर यह क्या बनेगा Xanthironic Acid बन जाएगा और वो फिर है सीधा urine के अंदर excrete out हो जाएगा ठीक है आपका niacin का production रुक गया है तो यह मैंने बताया था आपको ठीक है यह पांचवा होगी और छटी मैंने आपको 6 बताई थी तो एक जो होती है glycogenolysis glycogenolysis अपने पढ़ी थी कौन सा enzyme होता है इसमें glycogen phosphorylase ठीक है और क्या करता है glycogen से glucose अपने पढ़ी है ना अच्छा से तो क्या है कि more than 70% जो total PLP जो होता है pyridoxal phosphate वो muscle के अंदर होता आपके ठीक है और यह कहां पर हो रहा? muscles के अंदर तो अगर इसकी deficiency है तो glycogenolysis भी नहीं होगी तो आपको mainly 6 points कौन-कौन से ध्यान रखना है most important trans amination reactions ठीक है यह दोनों आपको याद रहेगी उसके बाद decarboxylation reactions में glutamate, histidine, 5-hydroxy कुछ भी 3-4 याद रख लेना trans-sulphuration reactions, sulfur containing amino acids ऐसे-इस point बना के याद रखना हीम synthesis ठीक है पहला step rate limiting फिर production of niacin from tryptophan और glycogenolysis ठीक है तो यह इसके 6 main features हो गए अब अपन बात करते हैं deficiency manifestations की deficiency manifestations क्या-क्या होगी अगर इसकी deficiency होगी ठीक है देखते हैं अपन अपन ने वैसे साथ-साथ में भी बात करिए इसकी deficiency से क्या-क्या हो सकता है पर वापिस देखते हैं क्या होगा इसकी deficiency से ठीक है तो इसकी deficiency से बताओ hematological कोई manifestations आएंगे क्या है hematological मतलब blood के कुछ manifestations आएंगे क्या है तो मैंने क्या बताए हीम synthesis में इसका role है इसकी deficiency होगी तो हीम नहीं बनेगा तो hemoglobin में incorporate नहीं होगा तो इसमें जो होता है microcytic hypochromic anemia देखने को मिलता है इसकी deficiency में ठीक है microcytic hypochromic anemia देखने को मिलता है ठीक है और क्या होगा इसकी deficiency हो जाएगी तो बताओ dermatological manifestations कुछ skin के manifestations होगे क्या ये तो अपने पिछली वीडियो में बता दिया सर आपने के niacin की deficiency हो जाएगी अगर B6 की deficiency है तो वो kainuranin वाला पातवर अभी भी बता दिया तो फटा-फट बताओ क्योंकि ये tryptophan का metabolism को affect करता है tryptophan के metabolism को affect करता है तो tryptophan से niacin नहीं बन रहा तो niacin की deficiency इसकी deficiency से भी manifest होगी अगर B6 की deficiency ही तो niacin की deficiency manifest होगी और pellagra-like features देखने को मिलेंगे वो ही DDD diarrhea, dementia, dermatitis ठीक है और nails के अंदर अगर अगर अपन बात कर रहे है तो irregular dentation in nails देखने को मिलेगा ठीक है तो ये dermatological manifestations हो गई most important neurological manifestations neurological manifestations देखने को मिलेगी क्यों क्योंकि ये अपन ने देखा serotonin, epinephrine इनके level जो ये अच्छे से produce नहीं हो रहे है इसकी deficiency में ठीक है क्योंकि इन में ये अपन कर रहे थे न ये decarboxylation और उससे नहीं हो पर आप serotonin और वो तो serotonin और ये अच्छे से produce नहीं हो रहे है और children में मैंने बात करी convergence देखने को मिलते हैं क्यों देखने को मिलते हैं क्योंकि GABA का production नहीं हो रहा और GABA कौन सा है inhibitory neurotransmitter है ये नहीं हो रहा तो excitatory बढ़ जाएंगे और उसके करणन brain hyper excitable हो जाएगा और seizures और convergence देखने को मिलेंगे तो ये neurological manifestations हो गए ठीक है और क्या-क्या देखने को मिल सकता है homocysteineuria भी देखने को मिल सकता है ठीक है homocysteineuria homocysteineuria अगर देखने को मिलता है तो cardiovascular risk बढ़ जाता है ये अपनने atherosclerosis, lipid metabolism में भी मैंने आपको बताया था कि homocysteine का level अगर बढ़ जाएगा क्योंकि homocysteine का क्यों बढ़ रहा है वो ही अपनने देखा न trans-sulphuration reaction है अगर PLP कम है तो homocysteine का degradation नहीं होगा homocysteine से फिर वो जो अपना बन रहा था homocysteine और सिस्टीन वो नहीं बनेगा तो homocysteine का level बढ़ जाएगा कर अपन बात करें तो वो ही है कि कौन सी ड्रग इसको इसकी deficiency कौन-कौन सी ड्रग की वज़े से B6 की deficiency हो जाती है ठीक है B6 की deficiency कौन-कौन से ड्रग की वज़े से होती है तो उसमें 2-3 नाम आपको याद रखने है एक तो अपन ने पिछली वीडियो में बताई थी, आइसोनाइज़, जिसको आई एन एच, एंटी टूबर्कुलर ड्रग है, तो ये क्या करती है, ये डिक्रीज करती है, फॉर्मेशन आफ पी अलपी, एक और ड्रग है, साइक्लोसीरीन, ये भी अपन टीबी में ही देते है, साइक्लोसीरीन जो है, ये भी ये B6 एंटागोनिस्ट है, तो इस ड्रग की वज़े से भी इसकी डेफिशन्सी हो सकती है, और एक है पैनिसीलमीन, पैनिसीलिनमीन, ठीक है, तो इन तीनों ड्रग की वज़े से, B6 की डेफिशन्सी मेनिफेस्ट हो सकती है, ठीक है, तो वो बात ध्यान रख सकते है, ठीक है, अब सिंपल वोई सोर्सिस, वोर्सिस की बात कल लेएं, तो वोई सब के सेम ही सोर्सिस चल रहे है, इस्ट, वीट, और सीरियल्स, लेग्यूम्स, पल्सिस, ओईल सीड्स, ठीक है, एग, मिल्क, मिल्क वो गया, मीट हो गया, आपके यह सब, फिश हो गया, ग्रीन लिफी वेजेटेबल्स, यह सोर्सिस हो गया, अब RDA की बात बताओ मेरेको, अपनने बीवन डिसकस किया था, अब क्या बोलाता है कि कार्बोएडरेट मेटाबोलिसम से लिंक था, तो इसकी भी ज़रूरत बढ़ती जाएगे, तो अगर प्रोटीन ज़्यादा है डाइट में ले रहे हो, तो विटामिन B6 भी उतना होना चीए, ताकि वो प्रोटीन का मेटाबोलिसम अच्छे से हो सके, ठीक है, अपन बात करें तो 1-2 मिलिग्राम पर डे इसकी RDA है, ठीक है, सेम वही RDA है, और प्रेगनेंसी और लेक्टेशन के अंदर इसकी रिक्वार्मेंट बढ़ जाती है, तो around 2.5 मिलिग्राम पर डे इसकी recommended dietary allowance होती है, पर ये बात ध्यान रखना कि protein metabolism से लिंक है, protein intake पर depend करता है, ठीक है, कई बार MCQ और ये आते हैं, तो ये अपन को गलत नहीं करना है, ठीक है, कोई भी चीज अपन गलत तो करेंगे ये नहीं, ठीक है, क्योंकि अपनने अच्छे से deficiency manifestation देख लिए, उसके बाद अच्छे से ये 6 reactions देख लिए, ये अच्छे से ध्यान रखना है, transamination, decarboxylation, transalphuration, heme synthesis, niacin वाला और glycogenolysis, ठीक है, ऐसे इस line से याद रखना, बहुत बढ़िया से, और बाकी कोई दिकर नहीं है, ठीक है, तो ये अपना B6 vitamin भी अपनने देख लिया, ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए, जै हिंद, जै भारत, और comment में करके जरूर बताओ, कि कैसा क्या मज़ा आ रहा है के नहीं, क्योंकि ये vitamin बहुत ज़्यादा boring topic है, पर उसको भी इतना interesting आपके लिए, previous वाला भी ले लेके, और अच्छे से कि आपको लगे कि हाँ, ये reactions भी हमने पढ़ी है, और वो direct मचाता तो ऐसे ही लिख देता, और ये reaction आप याद करते बैठते पर, ठीक है, मैं मेरी तरब से कर रहा हूँ, तो आपको भी कुछ, comment, comment करके बताओ, प्लीज, कैसा लग रहा है, क्या मज़ा आ रहा है के नहीं, ठीक है, तो मुझे भी confidence हो रहा हैगा, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए, जै हिंद, जै भारत,